wifislax एक पावरफुल hacking os है, जिसका use WiFi hacking, WiFi forensic, WiFi password decryptor आदि में किया जाता है। या यूँ कहे इस ओएस में bunch of hacking tools pre install होते हैं। इसके लुक्स और इसके टूल्स इसे काफ़ी पॉपुलर बनाते हैं। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे wifislax को vmware या VirtualBox में इंस्टॉल करते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। मेरा नाम है संदीप और आप सभी देख रहे हैं pentestblog यूट्यूब चैनल। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी बेहतरीन वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूं। उसके लिए सबसे पहले मैं अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूं और मैं यहां पर गूगल डॉट कॉम की वेबसाइट पर विजिट करता हूं और मैं यहां पर सर्च करता हूं wifislax. ये देखिए wifislax की ऑफिशियल साइट ओपन हो चुकी है। तो हम wifislax के ऑफिशियल साइट पर चलते हैं। ये स्पेनिश लैंग्वेज में बना है तो आपको इसे इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट करना होगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लिया है। यहाँ पर आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर उसके बाद आपको डाउनलोड 64 बिट पर क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर इसका डाउनलोडिंग पेज ओपन हो चुका है। अब मैं धीरे-धीरे इसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ। ये देखिए ये 2.460 बिट्स का वर्जन है। यहाँ पर इसके लिंक दिए गए हैं, लेकिन ये स्पेनिश लैंग्वेज में है। ये देखिए डाउनलोड आईएसओ, हम इस डाउनलोड आईएसओ पर क्लिक करते हैं, फिर उसके बाद ये हमारा wifislax डाउनलोड हो जाएगा। फिलहाल ये मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है, तो सबसे पहले मैं आपको इसका डाउनलोडेड वर्जन दिखा देता हूँ। ये देखिए wifislax 4.11। तो चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं। तो उसके लिए हम VirtualBox का यूज करेंगे। यदि आपके पास vmware है तो आप vmware का यूज कर सकते हैं, क्योंकि मैं काली लिनक्स का यूज कर रहा हूं और मैंने VirtualBox को काली लिनक्स में इंस्टॉल करके रखा है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा VirtualBox ओपन हो चुका है। तो ये नेम में मांग रहा है, तो नेम एज अ मैं wifislax इसका नाम टाइप कर दे रहा हूँ। फिर उसके बाद ये ऑपरेटिंग सिस्टम, मैं इसे लाइनक्स, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर अदर 64 टाइप कर दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये मेमोरी साइज मांग रहा है, तो मैं इसे एक जी बी मेमोरी दे रहा हूँ। फिर उसके बाद नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी लोकेशन साइज़ देनी होगी। ये देखिए, ये डॉट वी में कन्वर्ट हो गया है। वी फ़ाइल क्या होती है, हम किसी अन्य वीडियो में डिटेल में जानेंगे। वैसे ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फ़ाइल होती है, तो हम इसे करीब करीब थर्टीन जी बी स्पेस दे देते हैं। फिर उसके बाद मैं क्रिएट करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर ये हमारा स्पेस क्रिएट हो चुका है। अब हमको कुछ सेटिंग करना होगा, जैसे कि नेटवर्क का। सबसे पहले मैं यहाँ पर ब्रिज एडाप्टर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऐसा इसलिए ताकि ये हमारे मेन ओएस से कम्युनिकेट करता रहे। फिर उसके बाद आपको पोर्ट को सेलेक्ट करना है। वैसे इन सबको आप ना ही छेड़े तो ही बेटर है, क्योंकि इससे आपके सिस्टम में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसके बाद मैं ओके कर देता हूँ। फिर मैं स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए, ये मुझसे आईएसओ इमेज को मांग रहा है। तो सबसे पहले मैं फोल्डर आइकन पर क्लिक करता हूँ। फिर उसके बाद मैं अपने आईएसओ इमेज को चूज कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं wifislax के फोल्डर में चलता हूँ। फिर उसके बाद मैं इसे ओपन करता हूँ। फिर उसके बाद मैं चूज बटन पर क्लिक करता हूँ। फिर स्टार्ट। ये देखिए, वैसे ये स्पेनिश लैंग्वेज में बना है, तो सबसे पहले हम इसे इंग्लिश में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने इंटर प्रेस किया, ये इंग्लिश में कन्वर्ट हो गया। फिर उसके बाद मैं के डी ई डेस्कटॉप पर इंटर करता हूँ। ये देखिए, ये हमारा wifislax का फ्रंट पेज ओपन हो चुका है। ये लोड ले रहा है। wifislax की लोडिंग अभी भी चल रही है। वैसे ये सबसे पहले लाइव ओपन होता है, तो फिर उसके बाद इसे इंस्टॉल किया जाता है। ये देखिए, इसके सभी फंक्शन लोड हो रहे हैं, जैसे कि wifislax का सेटिंग लोड हो रहा है। वैसे कुछ इसमें आपको नहीं समझ में आएंगे क्योंकि ये स्पेनिश में बना हुआ है। वैसे इसे मैंने इंग्लिश में कन्वर्ट किया है। तो सबसे पहले मैं इसके कुछ फंक्शंस लोड हो रहे हैं, मैं उसे कट कर देता हूँ। चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं। तो उसके लिए हम सिस्टम पर चलते हैं। यदि आपको अगर इसके डिस्प्ले को सेटिंग करना है तो आप डिस्प्ले पर क्लिक करके इसके साइज को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे मेरे लैपटॉप में डिस्प्ले की सेटिंग अवेलेबल है, बट सपोर्ट नहीं करेगा, इसलिए मैं इसे कुछ भी नहीं करूँगा। तो चलिए हम इसे इंस्टॉल करते हैं। तो उसके लिए हम इंस्टॉल पर आते हैं। फिर उसके बाद मैं ग्रब टू पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मेरा ग्रब टू इंस्टॉल हो रहा है।
फिर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। मुझे नहीं पता ये कौन से लैंग्वेज है। ये देखिए यहाँ पर ये मुझे फ़ाइल साइज़ के लिए पूछ रहा है, तो मैं डिवाइस पर क्लिक करके सबसे पहले एक पार्टीशन क्रिएट कर देता हूँ, फिर मैं इसे एम एस डॉस रहने देता हूँ, फिर अप्लाई कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं न्यू बटन पर क्लिक करके सबसे पहले आपको जितनी भी साइज़ देनी है आप यहाँ पर दे सकते हैं, एक्स्ट्रा ई एक्स टी फोर रहने दीजिए, फिर उसके बाद आपको ऐड कर देना है। ये देखिए हमारा यहाँ पर फाइल क्रिएट हो चुका है। अब आपको अप्लाई बटन पर क्लिक कर देना है, फिर उसके बाद अप्लाई। ये देखिए यदि आप इसे सेव करना चाहते हैं तो सेव कर लीजिए, वैसे कोई इम्पोर्टेंट नहीं होता है। फिर क्लोज, फिर उसके बाद मैं इसे कट कर देता हूँ। जैसे ही कट करता हूँ वैसे इसकी इंस्टॉलिंग शुरू हो जाएगी। ये देखिए आप। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैं इसे काफ़ी फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा इसे इंस्टॉल होने में। ये देखिए हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब हम ओके बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखिए हमारा सिस्टम बूट हो चुका है। यहाँ पर हमारा wifislax लोड हो चुका है। इसके सभी फंक्शन लोड हो रहे हैं। wifislax का सेटिंग भी लोड हो रहा है। ये देखिए हमारा wifislax इंस्टॉल हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको इसके एप्लीकेशंस दिखा देता हूँ। इसमें बहुत सारे एप्लीकेशंस प्री इंस्टॉल हैं, जैसे कि A R P scan, ghost fisher, Wireshark, Medusa, W P A का पूरा सेटअप, फिर उसके बाद Wireless hacking का पूरा सेटअप, I P scanner, फिर उसके बाद यहाँ पर बंच ऑफ हैकिंग टूल्स जो कैली लिनक्स में कम, इसमें अधिक इंस्टॉल है। वैसे हम इसकी तुलना काली लिनक्स से नहीं कर सकते क्योंकि काली लिनक्स एक प्रोफेशनल ओएस है। तो बस इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के सोशल ग्रुप जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप आदि पर शेयर करें। अगर आप हैकिंग से रिलेटेड ब्लॉग को पढ़ना चाहते हैं तो आप pentestblog dot in पर विजिट करें। Thanks for watching this video. See you soon. Good bye.